गुरुगराम के बावश्रापुर में हमें शाह ने एक चुनावी सभा को संबुलित किया और उसमें उन्होंने कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी पर तीके हमले किये शाह ने राहूल को जूट बोलने वाली मशीन का और वन रैंग वन पेंशेन योजना पर कॉंग्रेस की लगातार ऑलोचना भी कि उन्होंने अगन वीर योजना का समर्थन करतेवे हर्याना की माताऊ से अपील की कि वे अपने बेटे को सीना में भीजने से जरा भी हिचकी चाहां नहीं को दादिक अमिश्या ने कहा कि मैं आपसे वादा करना चाहता हूं कि अपनी बेटे को सीना में भेजने से पहले संकोच न करें हर अगनी वीर को पेंशन वाली नौकरी मिलेगी हर्याना वो प्रदेश जहां हर दस्वा जवान सीना में जाता है मोदी ने कहा कि उन्होंने अगू किया है अब नहीं तन्वा के साथ पेंशन मिले वाली है हर्याना की मां अपने सबूर्तों को सीना में भीजने से जरा भी ना हिचकी जाए मैं आज बाश्यापूर से कहना चाहता हूं कि 5 साल बाद कोई ऐसा अगनीवीर नहीं होगा जिसके पास नौकरी नहीं होगी और पेंशन नहीं होगा बाश्यापूर से शान ये बड़ा एलान कर दिया है कि जितने भी अगनीवीर है उन्हें पेंशन वाली नौकरी मिलेगी उनके नौकरी में उन्हें पेंशन भी दिया जाएगा कि लगाता जो कॉंग्रेस है वो हमलावर है बीजेबी के उपर कि दी जौएगी है जानते हो ना कि लाउल बाबा को जानते हो या नहीं जानते हो वो कह रहे है कि अगनीवीरों से हरियाना के युवा बेकार हो जाएगी बायो बेन वे बरोजा मत करना यह जूट बोलने की फैक्ट्री है जूट बोलने की फैक्ट्री है वो अगनीवीर को समझे ही नहीं है अगनीवीर हमारी सेना को यूवा रखने का कारेक्रम है अगनीवीर युवानों को बेकार कराने का कारेकरम नहीं है जो भी युवा अगनीवीर में 25-30 लाक रुपय की एपड़ी करकर वापिस आएगा मैं आज नांगल चोदरी वालों आपको वादा करकर जाता हूँ एक-एक युवा को हर्याना और भारत सरकार मिलकर पेंशन वाली पक्की नौकरी देने का